जै श्री राम प्यारे वगतों भगवान कहते हैं कि जब आपकी इच्छा पूरी होने वाली होती है तो मैं कुछ खास संकीत जरूर देता हूँ जानने के लिए अंतितक बने रहेगा क्योंकि आप समझ नहीं पाते हो कि अब हमारी इच्छा पूरी होने वाली है बहुत दिनों से भगवान से अपनी इच्छा मांग रहे हो या आपके मन में है और वो पूरी नहीं हो रही है तो जब वो पूरी होने वाली होती है तो क्या होता है कि आपके अंदर ओटोमेटिकली विश्वास बढ़ जाता है जैसे कोई आपको कहेगा रिच्छोड़ना इससे कुछ नहीं होगा तो आप कहते हो नहीं ऐसा हो इनी सकता ना पक्का ओगा मेरी इच्छा पूरी होगी होगी या और भी कोई काम हो सकता है उस में मतलब आपका अत्तम विश्वास बढ़ जाएगा विश्वास अपने आप आने लगेगा तो ये बहुत बड़ा संकेत है कि आपकी विश्व जरूर पूरी होगी और सिग्र ही होने वाली है नमबर दो आपके मन के अंदर सकारात्मक विचाराने लगते हैं जैसे नकारात्मक आप सोचों गए नहीं कि जैसे पहले मनुस्य कई क्या करते हैं विश्व भगवान से मांगते हैं लेकिन उनके मन में रहता है ये तो पूरी होई नहीं सकती ये तो असंभव है इमारी किसमत तैसी कहां है लेकिन जब विश्पूरी होने वाली होती है तो आपके अंदर ये विचार आते हैं कि हाँ यह बिल्कुल हो सकता है भगवान तो सब कुछ कर सकते यानि कि आप हर पर पोजिटिव सोचते हो नमबर तीन जब आपकी विश्पूरी होने वाली होती है तो आपके घर में अगर बड़े बुजर्ग है आपके माबाप है या साससुसर है या जेट देवर है तो आपको एकदम से ऐसा उनके प्रति फील होता है कि मैं इनकी सेवा करूँ यानि कि सेवा भाव आ जाता है उनका आदर करू उन्हें किसी भी तरह से कोई भी दुख न पोचाओं सेवा भाव आ जाता है आपके अंदर तो यह अमने तीन संकेत बताए अगर किसी के भी ये तीन संकेत किसी को नजर आते हैं तो आप निरंतरता और विश्वास से भक्ति करते रहें नामजब करते रहें और निश्चित आपकी विश्पूरी खोने वाली हैं अब हम अपने वारी प्रोग्राम देते हैं जैश रहा करो